Welcome to Sonia is online. और जैसे कि आपको पता लग गया होगा कि आज आप सीखने वाले हो कि अपनी वीडियो को प्रोफेशनली किस तरह से अपलोड करना है। सबसे पहले आपने अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर के ऊपर आके आपने वाई टी स्टूडियो को जो है डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आप पूरा स्पेलिंग लिखना है यूट्यूब स्टूडियो और इसको जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप प्ले स्टोर से एक और चीज़ जो है उसको डाउनलोड करिएगा जिसका नाम है नोट्स। ये आपके YouTube के लिए बहुत ज़्यादा काम में आने वाले हैं। आप इसके अंदर आइडियाज़ लिख सकते हो या आप इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो। तो अगर ये आपके पास नहीं है तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और अगर आप कोई और नोट्स यूज़ करना चाहो तो वो कर लीजिएगा। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपने नोट्स के अंदर आना है। नोट्स के अंदर आके यहाँ पर प्लस का साइन होगा, वहाँ पर आपने प्रेस करना है और यहाँ पर आपने एक ऐसा फोल्डर बना लेना है जिसका नाम आपने लिख देना है थंबनेल। अब ये इसलिए ज़रूरी है कि हर वीडियो बनाने से पहले, हर वीडियो की एडिटिंग वगैरह कुछ भी करने से पहले आपने सबसे पहली चीज़ ये करनी है कि उसका थंबनेल बनाना है और यहाँ पर आपने वो पॉइंट्स लिख लेने हैं जो कि थंबनेल के अंदर आप यूज़ करोगे, क्योंकि हर बार आपकी एनर्जी, आपकी मोटिवेशन सेम नहीं होती है। तो काफ़ी दफ़ा आप डल होते हो और काफ़ी दफ़ा आप एक्साइटेड होते हो। तो मेक श्योर करो कि आप हर दफ़ा हार्ड वर्किंग के ज़रिए अपना थंबनेल बनाओ जो कि देखने वालों को अट्रैक्ट करे, क्योंकि ऑब्वियसली कोई भी आपकी वीडियो जब भी देखेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ आपके अच्छे थंबनेल की वजह से ही देखेगा। यहाँ पर आप लिख के रख सकते हो कि क्या क्या ऐसी
चीज़ें हैं जो आपके थंबनेल में मौजूद होनी ही चाहिए। फॉर एग्जांपल बिग इमोशन, जैसे लोगों ने मुंह बनाए होते हैं कुछ, या बहुत ज़्यादा इमोशन एक्सप्रेस किए होते हैं, बिग वर्ड्स, जैसे कि बहुत सारे लोगों ने अपने यूट्यूब के थंबनेल पे कुछ बहुत अखबार जैसा नहीं लिखा होता, बिल्कुल शॉर्ट सा लिखा होता है और बहुत वाज़ेह सा लिखा होता है। देन उसके कलर जो है वो लोगों के लिए आई कैची होने चाहिए। देन साइड पे आपका लोगो और एक साइड पे ईयर लिखा होना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि ये न्यू वीडियो है।
थंबनेल के लिए मैं आपको बता दूं कि एक ऐप है कैनवा, वहाँ पर जाके आप बहुत ज़बरदस्त प्रोफेशनल थंबनेल जो है ईजीली बना सकते हो और ये बिल्कुल फ्री है और कैनवा का फ्री वर्जन बिल्कुल अवेलेबल है। अब नोट्स के अंदर जब आप आ गए हो देन आप दूसरा फोल्डर बनाओ नोट्स के अंदर जिसका आप नाम जो है ना अपलोड रख लो और ये जो है आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और वो इस वजह से क्योंकि आप यहाँ पर अपना टाइटल, डिस्क्रिप्शन और अपने जो टैग्स है वो इधर आके आप कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा। देन आप यूट्यूब के ऊपर आओ और जो आपका टॉपिक है आप उसको सर्च करो, उसके नाम को सर्च करो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं चाह रही हूँ कि एक वीडियो है लाइक पार्टी मेकअप के लिए, तो मैं यहाँ पर आके लिखूँगी इजी पार्टी मेकअप। अब वहाँ पर जो टॉप की वीडियोस आ रही होंगी आप इनका टाइटल जो है अच्छे से देख लो, ना सिर्फ टॉप की बल्कि आगे आने वाली दस पंद्रह वीडियो का भी देख लो टाइटल अच्छे से देखो कि उन्होंने किस तरह से लिखा हुआ है, उस तरह से आप उसको देखो, ऑब्जर्व करो और उसकी थोड़े बहुत सिमिलर जैसे करके अपना जो है टाइटल खुद जनरेट करो कि आपको किस तरह का अपना टाइटल लिखना है।
फॉर एग्जांपल अब मैं यहाँ पर लिख रही हूँ step by step easy party makeup और यहाँ पर जो है आगे जाकर मैं चैनल का नाम लिख दूँगी। फॉर एग्जांपल अभी मेरी दोस्त है, उसने एक नया चैनल बनाया इट्स जे इमरान मेकअप के ऊपर वो ट्यूटोरियल बनाना चाह रही है तो आप चाहो तो आप उसके चैनल को ज़रूर जाके सब्सक्राइब कर सकते हो, अगर आप मेकअप में इंटरेस्टेड हो तो। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि जब आपका चैनल नया नया होता है तब बहुत ज़रूरी होता है कि टाइटल के साथ साथ आप अपने चैनल का नाम जो है वो लाजमी लिखो। देन जब आप फेमस हो जाते हो एक बार तो एक या दो साल के बाद आप ये नाम लिखना बंद भी कर सकते हो। लेकिन स्टिल याद रहे कि टाइटल भी आपका बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, इसको एज शॉर्ट एज सिंपल रखने की कोशिश करो। और टाइटल को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप इसके अंदर उर्दू भी ऐड कर सकते हो उर्दू कीबोर्ड के ज़रिए। अब हम चलते हैं डिस्क्रिप्शन की तरफ। अच्छा, डिस्क्रिप्शन में आपने आकर यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो के मज़ीद टाइटल लिख देने हैं कि आप लिख सकते हो how to do simple party makeup या find the best party makeup, कुछ इस तरह से करके, या आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे सकते हो वीडियो का, I am making party makeup video, और इस तरह से जो है ना चीज़ें आप करके लिख सकते हो जो कि आपके व्यूवर्स को अट्रैक्ट करें कि वो डिस्क्रिप्शन को रीड करें। जब आप डिस्क्रिप्शन के अंदर थोड़ा बहुत कुछ लिख लोगे देन आपने नीचे आना है और यहाँ पर आपने लिखना है for business queries contact me, आगे आपने अपना नंबर या जीमेल दे देना है। मैंने अपना जीमेल दिया हुआ है, आप जिस तरह से ईजी रहो आप उस तरह से कर सकते हो, ठीक है यार। ये इसलिए होता है कि फॉर एग्जांपल अगर आपने मेकअप के लिए वीडियोस बना रहे हो तो कोई अगर आपसे मेकअप करवाना चाह रहा है या कोई चाह रहा है कि वो आपको पे करे और आप उसके और आप उसके पास जाके या वो आपके पास आके मेकअप बनाए तो, तो आपको इस जगह पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा जो काम है वो है वीडियोस बनाना यूट्यूब के ऊपर या अर्निंग मनी के रिलेटेड वीडियो बनाना, तो अगर कोई उस लिहाज से मेरे से कॉन्टैक्ट करना चाहे या कोई एडवाइस वगैरह लेना चाहे तो वो डायरेक्ट मेरे जीमेल पर जाके कनेक्ट कर सकता है। देन थोड़ा सा नीचे आओ और यहाँ पर आकर कोई भी कैची लाइन लिख दो। मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है टॉक टू मी, आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो कि कॉन्टैक्ट मी या चैट विद मी, या आप कुछ भी लिख सकते हो लाइक फॉलो मी या कुछ इस तरह से। और यहाँ पर आके अपने Instagram, Facebook, TikTok, Twitter वगैरह या जो जितने भी ऐसे socialmedia पे आप अवेलेबल हो आप उनका लिंक जो है यहाँ पर आकर दे सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता भी देती हूँ कि आपने लिंक किस तरह से देना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर स्नैक ऐप पे आई हूँ मैं और यहाँ पर शेयर का बटन बना हुआ है, शेयर के बटन पे प्रेस करते ही आपने कॉपी लिंक कर देना है और यहाँ पर आके इसको पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पर नीचे आना है और आपने यहाँ पर आके Disclaimer लिख देना है। ये याद रहे कि ये जो सेटिंग मैं आपको बता रही हूँ ये आपने नोट्स के अंदर सेव कर लेनी है और ये वन टाइम सेटिंग ही है, ये आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार अपने पास सेव करके रख लेनी है आपने। अब यहाँ पर जो है यूट्यूब का Disclaimer हमने डालना है। इसमें क्या होगा कि अगर आपसे कोई छोटी मोटी गलती हो गई है, छोटा मोटा किसी के कुछ कॉपी कर लिया है, सबका सब कॉपी नहीं करिएगा, लेकिन कुछ थोड़ा बहुत कॉपी अगर हो गया है तो यहाँ पर आप उनको कह सकते हो कि मैंने
एजुकेशन के लिए या रिएक्ट करने के लिए उसके ऊपर कॉपी किया है, तो इसलिए मुझे कॉपीराइट क्लेम जो है वो ना भेजा जाए। तो हाँ, इससे काफ़ी ज़्यादा बचत हो जाती है और आपका जो है यूट्यूब चैनल जो है वो काफ़ी काफ़ी दफ़ा स्ट्राइक और कॉपीराइट क्लेम से बच जाता है। लेकिन याद रहे ये बड़े बड़े ब्लंडर्स के लिए नहीं है, छोटी छोटी गलतियों के लिए है, ठीक है। देन आप एट लगा के अपने चैनल का नेम लिख दो, स्लैश लगा के आगे ईयर लिख दो, फॉर एग्जांपल 2022, 2024 या 2023। देन आप नीचे आओ और यहाँ पर तीन हैशटैग बना लो। ये जो तीन हैशटैग होंगे ये आपके टाइटल के ऊपर शो हो रहे होंगे और याद रहे ये आपने छोटे छोटे हैशटैग्स बनाने हैं, ज़्यादा लंबे नहीं बनाने, वरना इसमें से दो या एक कट जाएगा और जो फर्स्ट वाले होंगे सिर्फ वही आपके टाइटल के ऊपर शो होंगे, इसलिए इसको भी शॉर्ट रखना है आपने जितना हो सके आपसे। देन थोड़ा सा नीचे आके यहाँ पर आपने टैग्स लिख देना है। ये टैग्स जो है ये आपने वीडियो के अंदर भी डालने हैं, जो टैग्स का ऑप्शन होता है उसके अंदर, और ये आपने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डालने हैं, क्योंकि टैग्स के अंदर सिर्फ 500 वर्ड्स का हमारे पास ऑप्शन होता है, लेकिन डिस्क्रिप्शन के नीचे जो आप टैग्स डालते हो वो आपकी वीडियो को सर्च होने में मदद देते हैं और साथ ही साथ जो है वो डिस्क्रिप्शन भी आपकी काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है, तो आप अनलिमिटेड टैग्स जो है वहाँ पर ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पर आपने आ जाना है यूट्यूब के अंदर, नीचे प्लस का साइन है उसको प्रेस करना है और अपलोड आ वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है। गैलरी में से अपनी आपने वीडियो सेलेक्ट करनी है। मैं यहाँ पर एक बस रैंडम सी वीडियो सेलेक्ट कर रही हूँ जिसको मैं अपलोड नहीं करूँगी, लेकिन आपको मैं तरीका ज़रूर बता देती हूँ सारा। देन ऊपर ही आपके पास अब थंबनेल का भी ऑप्शन आ चुका है एंड आप वहाँ पर प्रेस करोगे और जो आपका थंबनेल आपने ऑलरेडी बना के रखा होगा वो आप इसके ऊपर लगा दोगे। देन आपका टाइटल भी ऑलरेडी तैयार होगा। आपने जस्ट क्या करना है, नोट्स के अंदर जाना है और नोट्स के अंदर से उसको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। एंड देन यहाँ पर आपने डिस्क्रिप्शन के अंदर आना है। डिस्क्रिप्शन भी आपने यहाँ से जो ऊपर वाली लाइन होगी उसको भी आपने कट करना है और यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना है। अब जो ये नीचे वाला हिस्सा होगा ना, इसको जस्ट आपने कॉपी करना है, क्योंकि ये यही आपकी वीडियो के मतलब हर वीडियो के अंदर यही यूज़ होने वाला है। तो जस्ट आपने इसको कॉपी करना है यहाँ से और यहाँ पर लाकर आपने इसको पेस्ट कर देना है हर बार। और जो नीचे तीन हैश टैग्स है ना, आपने उसको लगा लेना है और यहाँ पर आके अपने जो वीडियो के लिंक है ना वो दे देने हैं। मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए एक लिंक दे दिया, बाकी आपने खुद ही देने हैं। और यहाँ पर जो नीचे आपको खाली जगह नज़र आ रही है, यहाँ पर आप टैग्स लगा सकते हो। अब आप टैग कहाँ से निकालोगे वो मैं आपको आगे बताती हूँ। नेक्स्ट आपने यहाँ पर आके अपनी वीडियो को हमेशा अनलिस्टेड रख देना है। जब तक आपकी वीडियो कम्प्लीटली तैयार नहीं हो जाती तब तक आपने कभी भी वीडियो को अपलोड नहीं करना है। देन आप आ जाओ वाई टी स्टूडियो के ऊपर। वाई टी स्टूडियो को जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से शो हो रहा होगा पेज। आप थोड़ा नीचे आ जाओगे तो नीचे जो है आपकी वही वीडियो आपको शो हो रही होगी। आपने उसके ऊपर क्लिक कर देना है तो ये ऑप्शन जो है आपके पास शो हो जाएंगे। ऊपर पेंसिल के जो निशान है उसको आपने प्रेस कर देना है तो आपके पास ये सब शो हो जाएगा। यहाँ पर से भी आप अपना थंबनेल जो है वो चेंज कर सकते हो।
अच्छा, यहाँ टाइटल डिस्क्रिप्शन वगैरह आप ऑलरेडी लिख चुके हो।
नीचे आपको एक ऑडियंस का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर आपने आना है और लाजमी इसको सिलेक्ट कर लेना है, no it's not made for kids,
वरना youtube वाले इस चीज़ पे क्लियर नहीं हो पाएंगे कि आपके चैनल के ऊपर कौन सी ऐड चलाई जाए और कौन सी ऐड ना चलाई जाए। देन नीचे है ऐड टू प्लेलिस्ट का ऑप्शन, जो ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनी होगी यहाँ पर आप अपनी प्लेलिस्ट के अंदर अपनी न्यू वाली वीडियो जो है उसको ऐड कर सकते हो। देन आपने मोर ऑप्शंस के ऊपर आ जाना है, यहाँ पर आकर आपको मिलेंगे टैग्स। अब जो टैग्स है आप वेबसाइट से भी ले सकते हो, लेकिन वेबसाइट से लेने के बावजूद भी, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, दो वेबसाइट है, एक ये वाली वेबसाइट है, एक और है वेबसाइट जिसका नाम है rapid tags. तो ये दो वेबसाइट्स हैं जिनका लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप इनसे जाकर कॉपी कर सकते हो और मैं आपको बताती हूँ किस तरह से कॉपी करनी है। लेकिन आपने बिल्कुल ही कॉपी पेस्ट वाला नहीं कर देना, आपने उसको ख़ुद भी देखना है, उसको एग्जामिन करना है कि क्या वो ठीक है या नहीं ठीक है, क्योंकि कुछ वीडियोस के जब आप टैग्स कॉपी करते हो ना, वो 2021 या 22 की बनी हुई होती है, तो वो जो उनका ईयर होता है ना वो भी साथ कॉपी पेस्ट हो जाता है। तो आपने ये ध्यान रखना है कि सारी वीडियो 2022, 2023, 2024 तक जो है आप टैग डाल सकते हो। पिछले ईयर्स की नहीं डालिएगा, लेकिन आगे वाले ईयर्स के जो टैग्स हैं ना वो आप डाल सकते हैं। अब आपको क्या करना है कि ये वेबसाइट के ऊपर आपको आ जाना है, लिंक आप प्रेस करोगे तो आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। जब आप इसके ऊपर आओगे ना तो आपने youtube के ऊपर जाना है। youtube के ऊपर जाकर सेम आपने अपनी वीडियो के जैसे जो है वो सर्च करना है, जैसे कि पार्टी मेकअप के ऊपर हम अपलोड कर रहे हैं वीडियो, तो पार्टी मेकअप आपने सर्च करना है। आपने इस वीडियो का जो लिंक है ना उसको कॉपी कर लेना है और इस वेबसाइट के ऊपर आकर आपने पेस्ट कर देना है। देन आप आपने I am not a bot के ऊपर टिक कर देना है और फाइंड द टैग्स के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्या होता है कि लैपटॉप में ना ये चीज़ बड़ी आसान होती है,
लैपटॉप में जस्ट आपने कॉपी करना है और पेस्ट कर देना है, लेकिन मोबाइल के अंदर जो है ना आपको यहाँ से ईच एंड एवरी टैग जो है उसको कॉपी करना पड़ेगा, देन मोबाइल देन आपको वाई टी स्टूडियो के अंदर उसको पेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें वो ऑप्शन मौजूद नहीं है लैपटॉप वाला। तो इसमें थोड़ी आपको मेहनत लगेगी, लेकिन मैं आपको बिल्कुल भी ये सजेस्ट नहीं करूँगी कि जब तक आप youtube से अच्छे ऐसे पैसे कमाने के लायक नहीं हो जाते उससे पहले आप
youtube के अंदर जो है लैपटॉप लेके या कंप्यूटर लेके इन्वेस्ट करो, ये ना हो आपके पैसे जो है वो ज़ाया चले जाएं। इस तरीके से आपने इसको कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर आपने इसको पेस्ट कर देना है एंड देन नीचे एरो का बटन जो है उसको प्रेस कर देना है, फिर ही ये आपका एक टैग बनेगा। और अगर आप सबके सबको इस तरह से पेस्ट कर दोगे एंड देन एरो का बटन प्रेस करोगे तो ये टोटली सारे ही जो है ना एक टैग बन जाएंगे और कोई इतने ज़्यादा टैग को सर्च करने वाला नहीं और आपकी वीडियो सर्च में आएगी नहीं। तो इसलिए एक टैग को कॉपी करो, देन पेस्ट करो, फिर आप एरो के ऊपर प्रेस करो और फिर जो है आप अपने इस तरह से 500 तक जो वर्ड्स हैं उसके टैग आप लगा सकते हो यहाँ पर।
और फिर फिर आप नीचे आ जाओ, यहाँ पर आप कैटेगरी को देख रहे हो। कैटेगरी में आके आपने अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है, गेमिंग है, ट्रैवलिंग है या कॉमेडी है या फिर टेक की है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, कुछ भी इस तरह से। मैंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे सिलेक्ट किया हुआ है। तो आपकी जो वीडियो है अगर मेकअप की है तो आप एंटरटेनमेंट पे जो है ना वो सिलेक्ट कर लो। देन आपको comment का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर I think आपको ऑल comment ही अलाउ करने चाहिए और सुनना चाहिए कि लोग क्या देखते हैं क्या नहीं। इवन कि जो आपको रोस्ट भी करते हैं या आपके ख़िलाफ़ बुरे comment भी करते हैं, आप उनको भी रहने दो। वो आपके बारे में कुछ बुरा नहीं कह रहे हैं, वो एक्चुअल में अपने ही बारे में, वो एक्चुअल में अपनी ही पर्सनैलिटी शो करवा रहे हैं। देन आपने यहाँ पर आके इसको सेव कर लेना है। देखिए यहाँ तक तो आप प्रोफेशनली वीडियो जो है उसको अपलोड कर सकते हो और यहाँ पर आकर आप पब्लिक कर सकते हो, लेकिन आपको अगर एक स्टेप और आगे जाना है और अपनी वीडियो को और ज़्यादा बेहतर बनाना है तो फिर ये आपको नेक्स्ट जो है इस वीडियो को देखना चाहिए, वरना आप यहाँ पर वीडियो को छोड़ के जा सकते हो। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, अगर ये समझना है तो आप इसी वीडियो को जो है दोबारा देख लीजिएगा। इसमें आपको करना है ये है कि आपने क्रोम पर आ जाना है। क्रोम पर आकर यहाँ पर मैंने एक टैब है वो स्पेसिफिकली YouTube YT studio के लिए ही सेव किया हुआ है। मैं आपको बता देती हूँ कि वो टैब आपने किस तरह से अपने मोबाइल के अंदर बनाना है। आपने इस पेज के ऊपर आकर या गूगल के पेज के ऊपर आकर थ्री डॉट के ऊपर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डेस्कटॉप साइट, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप ऊपर सर्च के अंदर जाओगे, सर्च में जाकर आपने YT studio desktop लिख लेना है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है यहाँ पर क्योंकि ये आपको ढूंढने में थोड़ी सी मुश्किल होगी, लेकिन अगर एक बार आपको मिल जाए तो उसको सेव कर लीजिएगा अपने पास। अब यहाँ पर YouTube स्टूडियो के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो अगर आपके पास ये ऑप्शन हो रहा है आ रहा है तो आप पीछे कर दो। देन आपके पास कुछ और ऑप्शन शो होंगे, उसमें से YouTube डैशबोर्ड जो होगा ना आप उसको सिलेक्ट कर लो और देन आपके पास आ जाएगा YouTube मोनिटाइजेशन। YouTube मोनिटाइजेशन के ऊपर चले जाओ या आप इसको डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो। देन आपके पास ये गूगल वाला पेज जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने आना है और यहाँ पर आकर ऊपर एक प्लेलिस्ट का बटन आपको शो हो रहा होगा, सेकंड वाला ऑप्शन, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो आपकी वीडियो होगी जो आप एडिट करना चाहते हो आपने उसके ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे अब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपके पास यहाँ पर बहुत अमेजिंग ऑप्शन शो हो जाएंगे। यहाँ पर आते ही आपने अपनी वीडियो जो है आप देख लो कि आपकी अनलिस्टेड है या पब्लिक है, और अगर यहाँ पर आपको पता है कि ये बस इनफ है, मैंने ये सेटिंग करके अपनी वीडियो पब्लिक करनी है, देन आप उसकी पब्लिक के वाले ऑप्शन के ऊपर सिलेक्ट कर सकते हो। देन यहाँ पर एंड स्क्रीन के ऑप्शन जो है उसको ओपन कर लो। यहाँ पर इन्होंने ऑलरेडी टेम्पलेट्स बना के रखे हुए हैं, इसमें से किसी को भी सिलेक्ट कर लो, आप अपनी मर्ज़ी से इसको ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, या आप इसको जो है आगे पीछे जहाँ पर भी रखना चाहो रख सकते हो। एक दफ़ा जब आप अपनी सेटिंग जो है उसको सिलेक्ट कर लोगे, देन आप इसके ऊपर ही क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आप इसको प्लेलिस्ट रखना चाहते हो और कौन सी प्लेलिस्ट रखना चाहते हो। एंड देन आपको ऑप्शन ये भी मिल जाएगा कि आप वीडियो रखना चाहते हो और कौन सी वीडियो रखना चाहते हो, स्पेसिफिक वीडियो। तो आप वो वहाँ से सिलेक्ट करके सारी सेटिंग करके इसको ऊपर से सेव कर लीजिएगा। अच्छा, यहाँ पर मोबाइल के अंदर यहाँ पर ऑप्शन आता था इसको शॉर्ट करने का, लेकिन फ़िलहाल जो है वो ऑप्शन नहीं आ रहा। मे बी इन फ्यूचर वो फिर से इस ऑप्शन को जो है वो दे दें कि इसको आप छोटा कर सको, तो कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर आप उसकी लेंथ को छोटा कर सकते हो। फ़िलहाल यहाँ पर जो है हमारे पास ऑप्शन नहीं आ रहा है कि हम इसको जो है हाफ में कट कर दें या इसको बिल्कुल ही छोटा सा कर दें कि बिल्कुल ये वीडियो के एंड के ऊपर आए। एक बार जब आप अच्छे से सेटिंग कर लोगे देन आप इसको ऊपर से सेव कर लीजिएगा। नीचे आपके पास कार्ड का ऑप्शन है, जो ऊपर आई बटन का लिंक वगैरह आता है वीडियो के अंदर या कुछ इस तरह से आता है, वो इधर से ही सेव होता है। यहाँ पर जहाँ पर भी आप वो लिंक रखना चाहते हो उधर इस जो तीर है इसको लेके आओ और ऊपर जाकर आप वीडियो के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लो और इस तरह से आप उसको सेव कर लो, आपका आई बटन जो है इधर लग जाएगा। देन नीचे आप आकर यहाँ पर न्यू प्लेलिस्ट बना सकते हो और न्यू प्लेलिस्ट के अंदर इसको सेव कर सकते हो। वाई टी स्टूडियो में हम प्लेलिस्ट बनाकर नहीं सेव कर सकते थे, ऑलरेडी बनी बनाए प्लेलिस्ट के अंदर सेव कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर आपको ये भी ऑप्शन मिल सकता है, बना लो प्लेलिस्ट अपनी न्यू वाली। देन नीचे अगेन वही ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ पर आपने मेक श्योर करना है कि no it's not made for kid के ऊपर ही सिलेक्ट हो। देन अगेन यहाँ पर जो है टैग्स के ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ पर आकर भी आप टैग लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पर टैग लगाना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि जैसे आप टैग लगाकर एरो वाला बटन जो है उसको प्रेस करोगे तो वो जो है अगले ऑप्शन के अंदर चला जाएगा। इसलिए जो टैग्स हैं वो आप वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर ही लगाओ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखो अब मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, जैसे ही मैंने यहाँ पर लिखा एरो के ऊपर प्रेस किया तो ये मुझे अगले ऑप्शन की तरफ ले जाता है। तो बहुत बेटर रहेगा कि आप वाई टी स्टूडियो के ऐप के ऊपर ही इसको लगाओ। देन आप नीचे आ जाओ, आप नीचे आ जाओ, यहाँ पर भी कैटेगरी का ऑप्शन है, यहाँ पर भी आप अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लीजिएगा। comment वगैरह का ऑप्शन है, सेम वही ऑप्शन है जो हमारे पास वाई टी स्टूडियो ऐप के अंदर अवेलेबल होते हैं। देन आप इसको यहाँ पर से सेव कर सकते हो पब्लिक करने के बाद और ये पब्लिक हो जाएगी। नेक्स्ट आपने एक से दो ऑप्शन है जिनका आपने ध्यान रखना है अगर आपकी वीडियो मोनेटाइज है तो। अगर मोनेटाइज नहीं है तो देन आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर क्या होता है कि हमें कुछ वीडियोस की मोनेटाइजेशन खुद ऑन करनी पड़ती है, तो जिस तरह से आप यहाँ पर आओगे और मोनेटाइजेशन के टैब के ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपको ऑन करने के ऑप्शन शो करवा देगा। देन आपने नीचे आना है और अगर आपकी वीडियो किसी तरह से भी कॉपीराइटेड या कुछ भी नहीं है तो नन ऑफ अबव के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपने इसको सबमिट कर देना है और आपकी वीडियो, आपकी जो मोनेटाइजेशन है वो ऑन हो जाएगी। और ये था तरीका पूरा वीडियो प्रोफेशनली अपलोड करने का। आई होप सो आपको ये पसंद आया होगा और अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हर चीज़ के लिए हमें पहला कदम उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप पहला कदम उठाते हो तो आगे के रास्ते खुद ही खुलते जाते हैं और जब आप फर्स्ट कदम ही नहीं उठाते तो बस आप सोचते ही रह जाते हो।